इस्राइल और हमास के बीच चल रहे गाज़ा युद्ध को एक साल बीच चुका है वगर अब तक ये जंग किसी नतीजे तक पहुँचती ये नजर नहीं आ रही है नितन्याहों की जिद ने गाज़ा पट्टी को खंडर बना दिया है चार और इमार्दों का मलबा या फिटूटी फूटी बेडिंगे देखने को मिल रही है शहर की सड़के गंदगी, मलबो और लाशों से पट्टी पड़ी है गाज़ा में लोगों का जीवन पुरी तरह से बदहाल हो गया है मौजूदा जंग ने गाज़ा पट्टी में 41,000 से ज्यादा ज़ाने ली है इनमें आधी सी ज़ादा महिलाई और बच्चे शामिल है अभी इसराइल की बंबारी और जमीनी हमले में तबा होई गाज़ा को फिर से पट्टी पर लोटने के लिए कम से कम साल 2044 तक का समय लगेगा पहले से ही पिछले पन का शिकार गाज़ा अब महिस पत्थरों का ढियर बनकर रह गया है जहां से सिर्फ और सिर्फ गोलाबारी के आवाजे गूंचते सुनाई पड़ती है इस बीच गाज़ा पर इसराइल के ओर से किये जा रहे हमलों ने जहां पहले से ही हालात नर्क बना दिये हैं वहाँ अब लोगों के लिए एक और खतरनाग दुश्मन ने अपने पैर पसार लिये है इस से वहाँ के लोग बिना इसराइली हमलों के भी शिकार बनते रहेंगे दरसल गाज़ा में आने वाले सालों में होने वाली कई सालेंट मौतों का जमदार एस्बस्टरस अपनी जड़े मच्पीट कर चुका है अलजाजीरा की रेपोर्ट के मुताबिक पिछले एक साल में इसराइली हमलों की वजह से एस्बस्टरस नाम का पधार गाज़ा की हवा में घुल गया है यह ऐसा खतरनाग जहर है जो बिना किसी हमले के ही लोगों की मौत की वजहा बन सकता है यह सांस की जरीय लोगों की शरीर में घुस रहा है जिससे कैंसर होता है यूएन की रेपोर्ट के मुताबिक गाज़ा में इसराइली हमले से तबाह हुई इमारतों की मलबे से करीब आठ लाक टन एस्बस्टरस हवा में घुल चुका है बताते चले कि हमलों से तबाह हुई इमारतों के मलबों से एस्बस्टरस निकल कर हवा में मिल जाता है ये एक ऐसा पधार्थ है जो बिना छिड़े रहने पर इंसानों के लिए कम जुकिंबरा होता है मगर जब ये हवा में फैल जाता है तो ये खतरनाक रूप ले लेता है गाज़ा में फसे फिलिस्टीनियों के लिए एक मौत की सजा है इस्राइली हमलों के वजह से एस्बस्टरस की बहुत बड़ी मातरा हवा में मिल चुकी है जो सांस के जरीए लोगों में कैंसल का कारण बन सकती है हेल्थ एक्सपर्ट्स के माने तो ये कैसी तराज़ी है जो आने वाले समय में सामने आएगी बताया जाता है कि ऐसा ही कुछ अमेरिका में हुए 9-11 हमलों के बाद भी हुआ था जहां कई लोगों की मौत सिर्फ ऐस्पेस्टस के वज़ा से हुई थी ऐसे में इसराइल ने अपने हमलों से गाजा को कई दशक पीछे धकेल दिया है जहां नज़र दोडाते वक्त सिर्फ तबाही मौत और विनाश ही देखने को मिलता है यहां के लिए भी दिए फ्मयश म्रोगों ही